नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल tiwari jyoti में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि अगर आप अपने स्वप्न में झाड़ू को देखते हैं या फिर खुद को या किसी दूसरे को झाड़ू लगाते हुए देखते हैं तो इस स्थिति में स्वप्न ज्योतिष शास्त्र ऐसे स्वप्न के बारे में क्या कहता है, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाली हूं। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी लिखना ना भूलिएगा। दोस्तों, स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आप अपने सपने में सिर्फ झाड़ू को देखते हैं, देखते हैं आप अपने स्वप्न में कि किसी जगह पर झाड़ू रखी हुई है या फिर घर में झाड़ू एक जगह पर रखी हुई है, तो ऐसी स्थिति में इस स्वप्न को देखने का अर्थ यह होता है कि आपके घर में या फिर आपके ऊपर कोई परेशानी आ सकती है, जिस कारण से आप परेशान हो सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप अपने स्वप्न में घर के आंगन में या फिर घर में या फिर घर के बाहर खुद को या किसी दूसरे को झाड़ू लगाते हुए देखते हैं तो ऐसी स्थिति में स्वप्न ज्योतिष शास्त्र कहता है कि यह स्वप्न बहुत ही अच्छा है। यह स्वप्न इस बात का संकेत करता है कि घर में चल रही जो भी परेशानियां हैं, चाहे वह पैसे से जुड़ी हो या शारीरिक कष्ट क्यों ना हो, यह जल्द ही दूर होने वाला है। दोस्तों, कुल मिलाकर स्वप्न ज्योतिष शास्त्र सपने में झाड़ू लगाते हुए खुद को या फिर किसी दूसरे को देखने का अर्थ बताता है कि यह बहुत ही शुभ और सकारात्मक सपना है। आर्थिक तंगी से आपको छुटकारा मिलेगा। आपके जीवन में चल रही, आपके घर में चल रही जो भी परेशानी है उससे भी आपको जल्द से जल्द छुटकारा मिलेगा। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जय शिव शंभू जय माँ लक्ष्मी लिखकर ज़रूर बताएं। और अगर आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें, हम आपको उस प्रश्न का उत्तर जरूर।